कि नमस्कार दोस्तों से से वियली हिल्प मैं आपको बहुत बहुत स्वागते इस वीडियो में बताने वाला हूं आपको कि CSC दे रहा है मौका आपको CSC आफर कर रहा है कि CSC दे रहा है तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा क्या है यह पूरा प्रोग्राम और क्यों हो यह CAC ब्रैंडिंग के लिए पैसा दे रहा है किन-किन वेल इसको मिलेगा और इसके लिए क्या करना होगा कि इसके प्रोसेस है और कैसे आप यह 6,000 रुपे पास सकते हैं य अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कि पर इस रेट बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब पर ले और इस बेल का आइकन को भी दबा दे ताकि मैं जो वीडियो गराऊं को नोटिफिकेशन जाता रहे सीधे आप तक यह एक मेल जो आज ही आया है पांच बच के केस्मिनिट पर मेरे पास है तो इस मेल में टोटल लिखा गया है कि क्या क्या है पहले मैं आपको इस्कीम के बारे में बता दूँ यहां पर CAC जो देगा आपको 6,000 रुपे ब्रैंडिंग के लिए यह जो 6,000 रुपे CAC दे रहा यह एक रिमबॉस्मेंट स्कीम है जिसमें आपको पहले पैसे अपने पास से खर्चने हैं और फिर आपको बिल निकालके CAC को भेजना है और CAC पैसे आपको रिमबर्स कर दिगा तो किस-कैटेगरी में कर रहा है तो मैक्सिमाम इमांट टो भी रिमबर्स इस एक नंबर है Canopy, Canopy के लिए कितना दे रहा है आपको स्टाल टाइप को पुरा टेबल उबर रखे, पुरा डिजाइन किया हुआ था है, लोगों, इस टाइप के लिए आपको तीन हजार रुपए दे रहा है और स्टैंडी के लिए एक हजार, स्टैंडी मतलब समझ रहा है, जो साइड में खड़ा होता है, नीचे से उपर तक ब्रैंडिंग के लिए वो रहता है, बैनर के लिए हजार रुपए, तो बैनर आपको पता ही है, और ब्रोश्यर के लिए हज FastTag is a new service for all VLEs, providing very good commission per tag, referring close sheet, details नीचे दी हुई है, We run the campaign across the country to create a big awareness and promotion for this service, मतलब FastTag service के promotion awareness के लिए, CSA एक पूरा campaign चला रहा है, throughout the country, पूरे देश भर में, और इसी को promote करने के लिए, वो ये reimbursement दे रहा है, marketing के खर्चा जो है, promotion के खर्चा जो है, आपको दी रहा है, ठीक है, CSA will offer, CSA दे रहा है, क्या क्या दे रहा है, क्या क्या दे रहा है आपको, canopy, standing, signage and brochure to run the campaign, VLE needed to place a 200 tag order with us, coverage required, मतलब जो CSA इसमें participate रहा हैं, उनको 200 tag का order देना पड़ेगा, और ये fast tag का 200 tag का order देना पड़ेगा, उनको, इस campaign में, मतलब इस जो पूरा ये scheme में participate करने के लिए, offer में भाग लेने के लिए, ठीक है, और coverage required, तो कौन दे रहा है ये, state transport and ministry office, mandatory, इसे आपको भीजना है, यहाँ पे आपको campaign लगाना है, close to all major toll plaza, आपके नजदीक में जो भी toll plaza है, वहाँ पे आपको campaign करना है, major parking, जहाँ पे गाड़ी parking वगरा रहती है, petrol pumps, तो समझी रहा है, petrol pumps, और RTO inside, if ask VLE to stand any outside area, RTO के अंदर अगर आपको मुका मिले तो वहाँ पे करना है, अगर RTO के मुकार नहीं मिले, RTO के अंदर खड़ा होने का, RTO मना कर दे आपको खड़ा हों थे, तो RTO के बाहर आपको खड़ा गयना है, मतलब RTO office के बाहर, तो maximum amount रिम्बास जो है, मैं बता चुका हूँ आपको, यहाँ पे डिटेस लिखे हुए है, और simple closed final design, to be shared by CSE uniform branding, और design जो है, simple design जो है, वो CSE आपको provide करेगी, कि कौन सा design होगा, कैसे logo होगा, कहाँ पर क्या लिखा रहेगा, कहाँ पर क्या नहीं लिखा रहेगा, तो designing का attention आपको जो है, वो नहीं लेना है, अब देखें, यहाँ पर process of reimbursement, ठीक है, number one क्या है, VLi will place the 200 tag order, मतलब पहला तो यह काम करना है, VLi को first tag के लिए 200 का order place करना है, तब यह इसमें participate कर गएंके, ठीक है, उसके बाद second step में क्या करना है, VLi will print all media and places the same at designated place, मतलब VLi को कोई 4 चीजों को print करना है, अपने पैसे से, और उस सही जगा पर स्थापित करना है, जहां पर उनको बोला जा रहा है, जैसे जो भी वो पर declare है, आपका टोल पादा के नजदीक, पार्किंग के आसपास, पेट्रोल पर पार्टी ओफिस वगरा वगरा पर place कर दे जाएं, तीन नम्मर के है, VLi will fill the enclosed form and send to the actual and necessary document, तो एक form है, आपको दिखा रहा हूं, थोई दिर में, तो form है, उस form को fill करना है, और जो भी खर्चा हो रहा है उसके बिल के साथ, GST included बिल के साथ, और head office में forward कर देना है, वीच से आपकी CAC के जो भी representative है, CAC के जो भी बंदे है, उनका sign और stamp इस पे होगा, नेक्स्ट क्या है, Fastex Central Team verify the details, Fastex Central Team जो है, details को verify करेगी, and send them to account team, account के पास भेजा जाएगा, last में क्या है, account will pay the amount, तो account department जो है, आपको ये amount पे कर देगा, अब आगे देखते हैं, note, site of advertisement must be verified, by any CAC representative, और CAC 2.0 team, तो जो site है आपका, जहां पे आप advertisement करेंगे, वो site must be verify होने चाहिए, CAC representative के द्वारा, या CAC के 2.0 के team के द्वारा, no limit of number of advertisement, once all your formalities are completed, तो जो भी number of advertisement है, इस चाहिए उतनी बार आप कर सकते हैं, और इसके कोई limit नहीं है, सिर्फ एक ही condition है, कि वो जो place है आपकी, वो verified होनी चाहिए, ठीक है, और यहां पे details है, click here for state team details, तो यहां पे link आपर दिया हुआ है, state team के details है, यह Excel seat है, attachment आपको description में मिल जाएगा, और बहुत से यह लिभायों को, तो डीजी मेल का मेल आही नहीं रहा होगा, वो login नहीं कर पा रहे होंगे, तो उनके लिए मैं पूरा जो दोनों mail है, दो mail मेरे पास आया है, दोनों mail details, as it is, पुरा copy में, description में डाल कर रखता हूँ, वहाँ से आप पूरा mail देख सकते हैं, यह state के पूरी team के list है, यहाँ से आप state के अपने representative को contact कर सकते हैं, और इस विसे में details जान सकते हैं, second है, आपका commission table, तो यह campaign करके तो दो फायदे होंगे, पहला तो जो भी पैसा है, आपको reimburse हो जाएगा, पैसा बन जाएगा कुछ, और दूसरी चीज है, आपकी branding हो जाएगी, यह government के campaign में, semi-gourmet के campaign में आप participate कर रहे हैं, तीसरी जो भी sale होगी, sale generate जो भी होगी, उसका profit पुरा आपको ही मिलेगा, मतलब वियलिस को मिलेगा, तो यह commission table, यह commission है, commission slab भी change हुआ है, मैं आगे दिखा दे रहा हूँ आपको, क्या है commission slab, और link भी आपको description मिल जाएगा, next है, reimbursement form, यह main form है, यह reimbursement form है, यहाँ पर जाएसे देख सकते हैं, CAC ID, mobile number, email ID, state, district, area of advertisement, कहाँ कहाँ पर आप admissible advertisement कर रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ है, वो mention कर देना है, data powder, अपने order दिया है, pen number, bank name, account number, IFSE code, और यह सारे condition यहाँ पर दी गई है, इन्हें देख लेना यह तो पता ही है आपको, और all original GST bill will be enclosed with form, form के साथ सारे जितने भी खर्चे हैं उसके GST के bill होनी चाहिए आपके पास, and send it to HO head office, दिब्यान कोईली 230, ओखला, न्यू दिल्ली, 110020, और contact number बगएरा दिया हुआ है यहाँ पर, अबाप प्रोवाइडेड एकाउंट नंबर, एविडेंस नीडेट टू इंक्लोज, इस नॉट इमांट विल बी क्रेटेट इन यूर CAC वैलेट, तो यहाँ पर एक खास दिजाए, आपको जो है रिम्बाश्मेंट के लिए एकाउंट नंबर का, यहाँ पर जो बैक एकाउंट आप मेंशन कर रहे हैं, उसकी एक मतलब एविडेंस भी देना है, पास्बुक का फर्स्ट पर स्कैन करके दे दे, आप कैंसल चेक लिए पर स्कैन करके दे, अगर ऐसा नहीं करेंगे, तो यह जो पैसा है, आपको CAC वैलेट में क्रेडिट कर दिया जाएगा, मैक्सिमम इमाउंट तो बी पेड एस पर अबाव प्राइस चार्ट और एक्चुल बिल्ड विचेवर इस लेस, तो मान लेजे हैं कि टोटल इमाउंट तो 6,000 रुपय है, आपने अगर 10,000 का भी बिल सब बिट किया, आपको 6,000 रुपय ही मिलेंगे, और आपने 6,000 से कम किया, नहीं 5,000 का भी बिल सब बिट किया, तो 5,000 रुपय मिलेगा, जो कम होगा वही मिलेगा आपको, एमाउंट विल बी पेड विदिन 3 वार्किंग डेज, वन्स, कम्प्लीट डीटेल्स, रिसीव एट एचो, एक्ट्वल बिल बी, एक्ट्वल बिल एन अदर नेसेसरी डॉक्मेंट, अगर आपने पूरा फॉर्म साही से फिल किया, सपोर्टिक डॉक्मेंट पूरिस आपने ठीक से दिये है, तो तीन दिनों के अंदर, जे दिन हो एट अपिस में रिसीव होगा, तीन दिन के अंदर आपको पैसा रिम्बस हो जाएगा, मतला आपके एकाउंट या वैलेट में चलाएगा, फोर बाइफोर साइज औफ फोटो कॉपी, फोटो दप, कैनोपी, स्टैंडी, पैनर, ब्रोशियर नीडेट टू इंक्लोज गिर दित, तो जो बैनर ब्रोशियर वगज़ा बनाया है, आप उसकी चार बाइचार की फोटो भी साथ में इंक्लोज करके भेजनी है, पैमेंट, एवाव अल मेटेरियल, तो बी प्रोवाइडेड वंस, तो जब आप 200 टैग का ओर्डर देंगे, तो सारी चीज़े आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी, पैमेंट विल बी मेड एफ्टर डियम और स्टेट हेड वेरिफिकेशन, तो डिस्टिक मैनेजर जो है, वो वेरिफाई करेगा, वर स्टेट हेड जो है, वो वेरिफाई करेगा, उसके बाद ही पैमेंट का प्रोवाइड प्रोवाइड चलेगा, CSE will deduct TDS, और VLE, whenever applicable, अगर लगता है, तो TDS भी deduct होगा, अगर नहीं लगता है, तो TDS deduct नहीं होगा, VLE will bear the GST cost whenever applicable, अगर एक इसना कोई GST इस पर applicable है, इस पैसे के उपर तो GST, VLE को ही देना होगा, या नि उसके पैसे नहीं कटेगा, फिर, यहाँ पर देखें, CSE representative, चोबंदा CSE का representative है, उसका नाम रहेगा, mobile number signature, VLE signature and date, तो यह total आपको details मिल जायागा यहाँ पर, description में मेरे, और यह जो है, नया commission chart जो है, इसका commission chart भी change हुआ है, तो यह है वो नया commission chart, ठीक है, SBI का है, आपका 100 रुपय, per tag, और यह मतलब tagging के लिए, और top up के लिए, 0.8% maximum 40 रुपया, ठीक है, 200 रुपी मिनिमम टॉप अप करना होगा, और monthly payment में mode है, equities का है, 60 रुपया, और 0.6 पैसा, top up के लिए, और initially, तुरंट मिल जाएगा, आपको digital रुपया, वैलेट में, और SGF T का है, 100 रुपया, और इसका भी 8%, ठीक है, और 40 रुपया, maximum है, और 200 रुपया, मतलब आपको top up करना है, यह भी initially digital saver wallet में आपको मिल जाएगा, तुरंट, यहाँ पर नीचे देखिए, note लिखा हुए, commission payout is subject to approval of bank, all above commission is effect from 31 2018, CSA will confirm any further change in commercial, अगर कोई changes बगएरा आता है, तो CSA आपको confirm करेगा, बता देगा उससे पहले, तो यह भी मैं details in description में डाल दूँगा, आप वहांचे देख सकते हैं, सारी चीज़ा आपको available हो जाएगी, तो दोस्तों यह राम राज कर वीडियो आसा करता है, वीडियो आपको अच्छा लगाँ पसंदेगा तो प्लीज से लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जोर कीज़ेगा, और अगर आप fast track का काम करते हैं तो मैं request करूँगा, तो यह offer का लाव उठाए और अपने campaign में participate करें, औ आइसा भी और नाम भी, तब तक के लिए हमना इस्टे, जाहिए जाबाए